वेलेंटिस यहाँ कैंसर को मात देने में पूर्णतः सक्षम रेजिडेंट टोमोथेरेपी मशीन से इलाज किया जाता है। टोमोथेरेपी कैंसर रोगियों के लिए किसी वरदान से कम नहीं। कैंसर मरीजों के लिए समर्पित उत्तरी भारत का एकमात्र hospital Valentis Mawana road, Mussoorie, Meerut.
नगर निगम व जिम्मेदार अफसरों की आँख का पानी भले ही सूख गया हो, लेकिन स्मार्ट सिटी की दौड़ में शामिल मेरठ जरा सी बरसात में जलभराव के मामले में काफी आगे निकल चुका है। शहर की सड़कों व नालों ने बीच की दूरी को मिटा दिया है। तापमान में गिरावट के साथ ही नाले व सड़कें पानी से लबालब हैं। यूपी को स्मार्ट सिटी के मामले में नंबर वन घोषित करते हुए दिल्ली सरकार को भले ही मुंह चिढ़ाया जा रहा है, लेकिन शहर के बाहर बना कंकरखेड़ा थाना हकीकत कुछ अलग ही बयां कर रहा है। यहाँ थाना परिसर में घुटने तक पानी भर गया है। परिसर की आवासीय कॉलोनी का और बुरा हाल है। जितना पानी बाहर फेंका जा रहा है, उससे ज्यादा गति से पानी घरों में घुस रहा है। नगरीय सुरक्षा के लिए तैनात पुलिसकर्मी पानी को फेंकने के लिए मजबूर हैं। ड्यूटी से छुट्टी उन्हें लेनी पड़ रही है। मैं हूं रवि शर्मा और आप देख रहे हैं फर्स्ट Byte.tv. आइए पहले आपको दिखाते हैं हाईटेक मेरठ का कंकरखेड़ा थाना परिसर। यहाँ हमारे सहयोगी ने पुलिस क्वार्टर में रह रही गीता से बात की। सुनिए गीता की कहानी उन्हीं की जुबानी।
नाम है आपका?
गीता है मेरा।
मैम आप इसी पुलिस महकमे में जॉब करते हैं?
जी सदर थाना।
सर रहते कंकरखेड़ा थाने हैं।
जी हाँ जी।
अच्छा क्या स्थिति है थाने में यहाँ इस समय बारिश की वजह से?
बारिश में यही हो जाता है सर मेरा तो बहुत नुकसान होता है पानी से।
क्या हालत बनते हैं, कैसा होता है सब?
पता नहीं कहाँ से आता है ये पानी। बाहर।
अब किस किस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है आपको?
अब तो देखो आप ही देख रहे हो कितना सारा नुकसान सब कब कैसा रखा मेरा सारा सामान। आपने देखा ही अंदर।
अच्छा अब कैसे आप दिनचर्या अपनी पूरी करेंगे? खाना वगैरह बनाया, कैसे रसोई वगैरह में सब जगह पानी है, कैसे करेंगे?
मैं सामने वालों के यहाँ खाया इन्होंने नाश्ता कराया इन्होंने खाना।
अब ड्यूटी वगैरह पे भी जाना होगा
छुट्टी ली है एक दिन की मैंने।
बारिश की वजह से।
हाँ
अच्छा ये हालात क्या इस बार ही है या हमेशा ऐसे ही होता है?
जी। ये कई साल से ऐसे होता है अब की ज़्यादा हुआ।
क्या चाहते हैं, क्या होना चाहिए?
बस हम तो खाली करेंगे यही चाहते हैं। अब तो रहना मुश्किल ही है यहाँ तो बहुत बुरी हालत होगी हर साल इतना नुकसान कैसे करूँ उठाऊँगी।
उधर एविज क्रॉसिंग व्यापार संघ अध्यक्ष सुधांशु महाराज ने बताया कि शिवाजी रोड स्मार्ट रोड में पास हो चुकी है। नगर निगम से बराबर शिकायत की जा रही है कि यहाँ का की सीवर लाइन ठप है, लेकिन किसी के कान पर जू नहीं रेंग रही। यह हाल तब है जबकि नगर निगम प्रतिवर्ष 10 से 15 लाख रुपए गृह कर के रूप में इस बिल्डिंग से वसूलता है। आज तंग आकर प्राइवेट गाड़ी से पंप लगाकर सीवर का पानी सड़क पर छोड़ देना पड़ा है। जलभराव में सीवर के पानी ने कोड़ में खाद जैसे हालात पैदा कर दिए हैं। राहगीरों को भारी परेशानी उठानी पड़ रही है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। कोरोना की रफ्तार धीमी अवश्य पड़ी है, लेकिन अभी कोरोना खत्म नहीं हुआ है। सरकारी गाइडलाइन का पालन करें और जब तक जरूरी ना हो घर से न निकले। घर पर रहें, सेफ रहें। देखते रहिए फर्स्ट Byte.tv. नमस्कार।